तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे विक्की कौशल की फिल्म Bad News की शुरुआती आठ दिनों की टोटल इंडियन और world wide box office collection के बारे में। और इसी के साथ जानेंगे Prabhas की फिल्म कल्कि ने शुरुआती तीस दिनों में इंडिया से कितना नेट कलेक्शन कर लिया है और दुनिया भर से कितनी कमाई कर चुकी है। तो दोस्तों, ये सब जानने से पहले अगर आप विक्की कौशल या Prabhas के ऑन साइड फैन है तो हमारे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो, तो दोस्तों, अगर बात करें विक्की कौशल की फिल्म Bad News के बारे में तो bad news film box office पर अच्छी कमाई कर रही है। हालांकि यह कॉमेडी ड्रामा फिल्म है और पब्लिक की तरफ से Bad News को लेकर पॉजिटिव रिव्यू मिला है। तो आपको बता दो, आनंद तिवारी के द्वारा डायरेक्ट की गई यह फिल्म, जिसमें हमें विक्की कौशल के साथ और भी कई सारे स्टार कास्ट देखने को मिला और फिल्म का बजट लगभग साठ करोड़ के आसपास बताया जा रहा है। बात करें फिल्म के box office collection की तो अपने पहले दिन यानी ओपनिंग डे पर आठ करोड़ पचास लाख का नेट कलेक्शन करने में कामयाब रही थी। तो वही फिल्म का दूसरे दिन का कलेक्शन था दस करोड़ पच्चीस लाख रुपये। उसके बाद तीसरे दिन कमाए थे ग्यारह करोड़ रुपये का। और दोस्तों, पहले ही तीन दिनों में फिल्म ने इंडिया से कमा लिए थे उनतीस करोड़ सत्तर लाख रुपये और फिल्म ने ओवरसीज से कमा लिए हैं अठारह करोड़ रुपये। और कुल मिलाकर फिल्म ने दुनिया भर से तीन दिनों में पचास करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ है। और इस फिल्म को सिनेमाघरों में रिलीज हुए आठ दिन हो चुके हैं। अगर बात करें फिल्म के आठ दिनों के टोटल इंडियन और world wide box office collection के बारे में तो Bad News फिल्म अपना आठवें दिन यानी आज इंडियन Box Office पर लगभग तीन करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिसे Bad News फिल्म का कलेक्शन शुरुआती आठ दिनों में इंडियन Box Office पर छियालीस करोड़ का हो जाएगा और वर्ल्ड Box Office पर अस्सी करोड़ के आंकड़े को टच कर लेगी। वहीं दूसरी तरफ Prabhas की फिल्म कल्कि की बात करें तो कल्कि फिल्मों को इंडिया में पांच भाषाओं में रिलीज़ किया गया और कल्कि फिल्मों को नाग अश्विन ने डायरेक्ट किया था, जिसे छह सौ करोड़ के बजट से बनाया गया। फिल्म में हमें Prabhas, अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण और दिशा पटानी देखने को मिला था। और फिल्म जब रिलीज़ हुई तो फिल्म अपने पहले दिन इंडियन Box Office पर पंचानवे करोड़ का नेट कलेक्शन किया था और दुनिया भर से एक सौ सतहत्तर करोड़ की कमाई थी। और फिल्म ने अपने पहले ही चार दिनों में इंडिया से तीन सौ नौ करोड़ का नेट कलेक्शन कर लिया था। तो ये फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था पाँच सौ उन्नीस करोड़ रुपये का। उसके बाद कल्कि ने अपने पहले ही बीस दिनों में इंडिया से पाँच सौ नब्बे करोड़ का नेट कमा लिए थे और दुनिया भर से लगभग नौ सौ साठ करोड़ की कमा चुकी थी। और कल्कि फिल्मों को Box Office पर रिलीज हुए तीस दिन हो चुके हैं। तो कल्कि फिल्म अपने तीसवें दिन यानी आज इंडियन Box Office पर लगभग दो करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिसे कल्कि फिल्म का कलेक्शन शुरुआती तीस दिनों में इंडियन Box Office पर छः सौ पच्चीस करोड़ का हो जाएगा और वर्ल्ड Box Office पर ग्यारह सौ बयालीस करोड़ के आंकड़े को टच कर लेगी। तो दोस्तों, Prabhas की फिल्म कल्कि या विक्की कौशल की फिल्म Bad News देखी है तो आपको यह फिल्म कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना।